Hello everyone, welcome back to my channel. तो हम लोग BSC math honours का प्लस जनरल और सब्सिडरी का हम फर्स्ट बुक set theory देख रहे थे, जिसमें पहला चैप्टर है बेसिक कंसेप्ट ऑफ सेट, ठीक है, और उसका हम एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे थे set theory का पहला चैप्टर का एक्सरसाइज वन ए, जिसमें हम question number one, question number two, question number three और क्वेश्चन नंबर फोर, साथ में क्वेश्चन नंबर फाइव भी सॉल्व कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके प्लेलिस्ट में आप वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप इस वीडियो को देखने के बाद जाके वहाँ पे देख सकते हैं। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लाइक कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या दिया हुआ है और उसको सॉल्व करते हैं। इस बुक में टोटल सेवन क्वेश्चन, सॉरी इस बुक में नहीं, सिर्फ इस एक्सरसाइज में आपको टोटल सेवन क्वेश्चन है, जिसमें से हम फाइव तक कर चुके हैं और हमें दो क्वेश्चन और करना है। तो इस वीडियो में आपको वन सिक्स का सॉल्यूशन मिलेगा और नेक्स्ट वीडियो आपका लास्ट क्वेश्चन नंबर सेवन का सॉल्यूशन मिलेगा। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है, let A is equal to x to the power four to the power n minus three n minus one, n belongs to N, मतलब ये बड़ा एन किसको डिनोट करता है? बड़ा एन डिनोट करता है natural number. Set of natural number को हम एन से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं, यहाँ पे एन पता चल गया क्या है। उसके बाद and B is equal to nine into n minus one such that n belongs to natural number, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पे आपको इक्वेशन दिया हुआ है दो, और इससे आपको सेट बनाना है। तो पहले देखिए क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, where n is the set of natural number, जहाँ n set of natural number है, यहाँ पे एन दिया हुआ है क्या है। उसके बाद prove that A is subset of B, तो हमें क्या प्रूव करना है, A is subset of B. अब ए सबसेट होगा बी का, इसके लिए हमें क्या होना चाहिए, ए का प्रत्येक एलिमेंट बी के बी सेट बी से बिलोंग करना चाहिए। तो सबसे पहले हम ऐसे तो डायरेक्ट देख नहीं सकते कि बिलोंग्स करता है या नहीं करता है, ठीक है। तो हम इसके लिए एक सेट ए बनाएंगे और इसका एलिमेंट निकालेंगे। यहाँ पे जो प्रॉपर्टीज दी हुई है उसके बेस पे हम सेट ए निकालेंगे और उसके एलिमेंट को निकालेंगे कि सेट ए में कौन-कौन सा एलिमेंट है। साथ में हम सेट बी में निकालेंगे कि सेट बी में कौन-कौन सा एलिमेंट है, और तब हम उसमें कंपेयर करेंगे कि क्या यहाँ पे प्रूफ करना है। तो ये डेफिनेटली होगा, लेकिन हम इसको प्रूफ करने के लिए यहाँ पे पहले एलिमेंट लेंगे और उसके बाद हम प्रूफ करेंगे ये शो कर देंगे कि सेट ए का जो भी एलिमेंट है वो सारे बी से बिलोंग करता है, सेट बी से बिलोंग करता है, इसीलिए ए क्या है, वो सबसेट है बी का। तो चलिए अब सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। ये आपका थ्योरी हो गया जो आपको पहले ही कंप्लीट है ऑलरेडी। अब यहाँ पे बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए जो फर्स्ट चैप्टर का ओनली थ्योरी जो होता है वो आपका वीडियो आएगा, जिसमें थ्योरी कंसेप्ट समझाया जाएगा, क्वेश्चंस नहीं रहेगा। तो यहाँ पे पहले क्वेश्चंस के सीरीज़ को ख़त्म कर लेते हैं, फिर वो हम दो तीन दिन में जल्द ही स्टार्ट करेंगे। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पे पहला सेट बनाते हैं, तो set A is equal to, अब यहाँ से हम पहले बनाते हैं। Set A is equal to दिया हुआ है four to the power, set A is equal to four to the power n minus three n minus one, ठीक है। A is equal to four to the power n minus three n minus one. अब यहाँ से हम n का वैल्यू लाइक पुट करते हैं, यहाँ पे let n is equal to one two three three four dot dot infinity तक, ठीक है। तो यहाँ पे लेट एन मान लिए कि one two three four five है और एक एक का वैल्यू पुट करके हम चेक करेंगे कि क्या ऐसा है कि नहीं। तो दोनों साइड हम यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं let A is equal to one two three four five dot dot infinity तक, ठीक है, नेचुरल नंबर जाएगा। तो यहाँ पे हम ए सेट ले लेते हैं, ए सेट बनाएंगे और इधर साइड में आप बी सेट भी बनाएंगे। तो सबसे पहले ए सेट के लिए अगर ए का यहाँ पे एन का वैल्यू वन रखते हैं, if n is equal to one then A is equal to क्या होगा, तो ए का value four to the power n है तो four to the power one हो जाएगा, मतलब फोर, ठीक है, four to the power one मतलब फोर हो जाएगा। उसके बाद माइनस थ्री इंटू एन, तो माइनस थ्री और इंटू क्या करना है वन, तो थ्री में वन से इंटू करेंगे तो वन ही आएगा और माइनस वन, तो ये हमारा वैल्यू कितना होगा फोर और माइनस थ्री माइनस वन, ये four minus four is equal to zero. तो एन का मान वन लेने पर हमें ए का वैल्यू जीरो मिला। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड राइट साइड देखते हैं कि बी का वैल्यू क्या आता है। अगर एन का वैल्यू हम यहाँ पे वन रखें तो हमें बी का वैल्यू मिलता है, क्या मिलता है, तो बी का इक्वेशन क्या है nine into n minus one, तो यहाँ पे नाइन लिखेंगे इंटू एन का वैल्यू क्या है वन और माइनस वन, तो यहाँ से देखिए नाइन इंटू वन माइनस वन क्या होता है? ज़ीरो। तो किसी भी नंबर्स में ज़ीरो से इंटू करेंगे तो हमें ज़ीरो मिलेगा। फिर एक और देख लेते हैं। फिर यहाँ पे एन का वैल्यू अगर टू लेते हैं, ठीक है, एन का वैल्यू अगर हम टू लेते हैं तब क्या होगा? तो यहाँ पे ए का वैल्यू क्या होगा? अब यहाँ से डायरेक्ट कैलकुलेट कीजिए, फोर के पावर टू क्या होगा? सिक्सटीन, और उसके बाद minus three into two six और माइनस वन। तो यहाँ पे सिक्सटीन माइनस सेवन क्या हुआ? तो ये हमारा नाइन आएगा। फिर यहाँ पे बी का वैल्यू फिर से टू, यहाँ पे एन का वैल्यू टू रखते हैं बी में, तब हमारा क्या आता है? तो nine into n minus one है, तो नाइन इंटू एन का वैल्यू क्या है? टू और माइनस वन। तो फिर टू माइनस वन क्या होगा? वन, नाइन इंटू वन। तो ये हमारा बी का वैल्यू फिर से क्या आ गया? नाइन। फिर से यहाँ पे ए का वैल्यू और बी का वैल्यू सेम है। पहले भी हमारा ए का वैल्यू और बी का वैल्यू सेम था, सेम एन का वैल्यू रखने पर हमें ए और बी सेट का वैल्यू सेम आता है। फिर जब ए का यहाँ पे अगर सेट बनाए यहाँ पे, तो ए का सेट क्या होगा? हमें ए का सेट क्या मिलेगा? तो यहाँ से ए अगर सेट बनाया जाए तो ए का सेट हमें मिलेगा ज़ीरो नाइन। ऐसे ही आगे और भी बनाएंगे, सो ऑन लाइक लिख लेंगे ज़ीरो नाइन, ये हमारा डॉट से डिनोट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें अगर यहाँ पे बी सेट बनाया जाए तो बी सेट में क्या मिलेगा हमें? Zero nine zero nine zero और nine dot dot as it is मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए पहला एलिमेंट पहला एलिमेंट सेम है, दूसरा एलिमेंट भी सेम है, मतलब जीरो अगर सेट ए में है तो सेट बी में भी है, नाइन सेट ए में है तो सेट बी में ही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो सेट ए है वो सबसेट है बी का। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो सेट ए है वो किसका सबसेट है? सेट बी का, ठीक है। साथ में इक्वल टू भी है, तो ऑल इक्वल टू सेट जो भी होता है वो हमारा सबसेट होता है, ठीक है। तो हमारा ये आंसर हो गया। और इसमें आप लोग ये कर सकते हैं कि और एन का वैल्यू एक दो और आप पुट करके मैक्सिमम आप तीन पुट करके देख लेते हैं, क्योंकि एक दो तीन ये सही हो रहा है तो एज it is लगभग सही ही होगा, ऐसा मान लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे A is subset of B ये हमारा प्रूफ हो गया। इसमें जो भी लैंग्वेज होगा तो थोड़ा सा वो आप लिख लेंगे, पर बाय the way इससे इतना इजी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, पर जिनका सब्सिडरी है या जनरल है, उनसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर ऑनर्स वालों से कुछ थ्योरम पूछा जाता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट ये और रिलेशन, इस सबसे क्वेश्चन आता है। फर्स्ट चैप्टर से आपका एक भी क्वेश्चन नहीं आता, पर बेसिक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। हम क्वेश्चन नंबर सिक्स तक सॉल्व कर लिए और क्वेश्चन नंबर सेवन नेक्स्ट वीडियो में।